इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Valparin 200 टैबलेट एंटी एपिलेप्टिक्स नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका इस्तेमाल एपिलेप्सी और बाइपोलर डिसऑर्डर जैसी स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है। यह अत्यधिक मूड स्विंग और असामान्य ब्रेन सिग्नल को रोककर काम करता है जो दौरों, फिट को ट्रिगर करता है। यह माइग्रेन की रोकथाम में भी मदद करता है। Valparin 200 टैबलेट का इस्तेमाल अकेले या अन्य दवाओं के साथ किया जा सकता है। इसे खाने के साथ या बिना खाए लिया जा सकता है। आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक का निर्णय लेगा। आपकी स्थिति स्थिर होने तक यह धीरे धीरे बढ़ सकता है। इस दवा को काम करने में कई हफ्ते लग सकते हैं, लेकिन लाभ पाने के लिए इसे नियमित रूप से लेना ज़रूरी है। अगर आपको ठीक महसूस हो तब भी जब तक आपका डॉक्टर ऐसा करने की सलाह न दे तब तक आप इसे लेना बंद न करें। आपको अधिक दौरे पड़ सकते हैं या आपके बाइपोलर विकार की स्थिति और भी खराब हो सकती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में सिर दर्द, मिचली आना, चक्कर आना, नींद आना, कब्ज, डायरिया यानी कि दस्त, दो दो चीज़ें दिखाई पड़ना और वज़न बढ़ना शामिल हैं। अधिकांश साइड इफ़ेक्ट ठीक हो जाते हैं, लेकिन अगर ये ठीक नहीं होते हैं या आपको इनसे परेशानी हो रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। दीर्घकालिक इलाज की वजह से आपकी हड्डियों में कमजोरी यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस आ सकती है, जिससे हड्डी टूटने का जोखिम बढ़ जाता है। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको किडनी या लिवर संबंधी समस्याएं, मेनिंजाइटिस या डिप्रेशन या आत्महत्या के विचार आते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसके अलावा अपनी हेल्थ केयर टीम को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ दवाएं इस दवा को प्रभावित कर सकती हैं या इससे प्रभावित हो सकती हैं, जिसमें गर्भनिरोधक गोलियां भी शामिल हैं। अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो आपकी खुराक एडजस्ट करने की आवश्यकता पड़ सकती है। अगर इस दवा से आपको बेहोशी या चक्कर आता है तो आपको गाड़ी चलाने से या साइकिल की सवारी करने से बचना चाहिए। आप पर इस दवा का क्या हो रहा है इसकी जांच करने के लिए आपको अक्सर ब्लड टेस्ट की आवश्यकता हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।